नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका PT education चैनल पे। मैं हूं Gaurav Chopra और आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट लाया हूं। आपने एसेट बैक्ड सिक्योरिटीज का नाम तो सुना ही होगा, जिसे एबीएस भी कहते हैं, या ओरिजिनेट टू डिस्ट्रीब्यूट मॉडल जिसे ओटीडी मॉडल भी कहते हैं, या SECURITIZATION प्रोडक्ट्स। तो ये बेसिकली सब सेम ही होते हैं, बस नाम अलग-अलग है। आज हम इसी टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं और हम समझेंगे कि ये SECURITIZATION होता क्या है एंड ये कैसे काम करता है, the mechanics of it, the architecture of SECURITIZATION, and will try to understand its advantages and disadvantages in this session. तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा टेक्निकल है, मैं आपको ये नोट्स के सहारे नहीं पढ़ाऊंगा आज। Will try to understand this concept through infographics. चलेगा? आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या आपको ग्राफ्स, इन्फोग्राफिक्स या चार्ट्स की मदद से कॉन्सेप्ट सीखना पसंद है या नोट्स के थ्रू आपको ये सब कॉन्सेप्ट सीखना पसंद है। मैं बेशक आपका फीडबैक लूंगा एंड हम फिर उसी हिसाब से आगे आने वाले sessions में ये चीज इंप्लीमेंट करेंगे। तो कमेंट सेक्शन में मुझे जल्दी से बता दो। तो जैसे कि आप ये इन्फोग्राफिक में देख सकते हो कि ये बेसिक आर्किटेक्चर है SECURITIZATION का। Now this side you have banks who issues loans to borrowers. अब ये लोन्स ऑटो लोन्स हो सकता है, home loans, credit card loans, student loans वगैरह, ये सब लोन्स बैंक की बैलेंस शीट में रहता है, है ना। एंड इन लोन्स पे बैंकों को अपना अपना इंटरेस्ट एंड प्रिंसिपल दोनों ईएमआई के फॉर्म में मिल जाता है। अब बैंक्स इन लोन्स को इकट्ठे करके, यानी लिटरली इनके जो भी डॉक्यूमेंटेशन है वो एक पूल में डाल देती है। अब ये लोन्स तो बैंकों के लिए एसेट्स ही हुए, बिकॉज बैंकों को बोरोअर्स से पैसा आने वाला है। तो ये जो पूल यहाँ पे आप ये देख रहे हो, इस पूल को एक एंटिटी खरीद लेती है जिसे हम स्पेशल पर्पस व्हीकल या स्पेशल पर्पस एंटिटी भी कहते हैं, एसपीवी या एसपीई, समझे? एंड फिर ये एसपीवी अपना दिमाग लगा के इस पूल पे complex financial engineering, complex financial models implement करती है एंड बहुत सारी सिक्योरिटीज इससे निकल के आती है। एंड ये सिक्योरिटीज फिर आगे एसपीवी इन्वेस्टर्स को बेचती है। अब इन्वेस्टर्स को इन सिक्योरिटीज पे रिटर्न कैसे मिलेगा? इनके रिटर्न इन सिक्योरिटीज पे उन्हें तब ही मिलेगा जब यहां पे ये कस्टमर्स इन लोन्स का ईएमआई टाइम टू टाइम भरेंगे। तो वो ईएमआईज इस एसपीवी के पास जाएंगे एंड एसपीवी अपना थोड़ा सा कमीशन मार के बाकी का पैसा इन्वेस्टर्स को रिटर्न के फॉर्म में दे देगी।
समझ रहे हो? सिंपल है ना, not that difficult right, it's not a rocket science. तो ये साइकिल यहां से स्टार्ट होती है, फिर एसपीवी के पास जाती है एंड अल्टीमेटली इन्वेस्टर्स के पास जाती है। बस यही SECURITIZATION होता है, यही ओरिजिनेट टू डिस्ट्रीब्यूट मॉडल होता है, यही एसेट बैक सिक्योरिटीज होते हैं। अब एसेट बैक सिक्योरिटीज क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो भी सिक्योरिटीज इन्वेस्टर्स को जा रही है एसपीवी के थ्रू, वो सारी securities they are backed by the assets. मतलब ये एसेट्स यहाँ पे है, इनके वजह से ही तो ये सिक्योरिटीज बनी है, इसीलिए इसे एसेट बैक सिक्योरिटीज कहते हैं। समझे? अब इसमें सब खुश, बोरोवर्स को क्रेडिट मिल रहा है तो वो कार खरीद सकते हैं, घर खरीद सकते हैं, बैंकों को ये लोन्स बेच के एसपीवी से पैसा मिलता है एंड यही पैसा फिर बैंक्स और ज्यादा लोन इकोनॉमी में इशू कर सकती है, बैंकों को और पैसा कमाने का मौका मिल जाएगा। एंड यहाँ एसपीवी भी खुश क्योंकि उन्हें अपना कट मिल जाता है, एंड इन्वेस्टर्स भी खुश बिकॉज उन्हें अपना रिटर्न मिल जाता है, provided the borrowers they pay their EMIs time to time. अब जैसे कि मैंने कहा कि वो पूल ऑफ लोन्स को एसपीवी अपने कॉम्प्लेक्स फाइनेंशियल इंजीनियरिंग मॉडल्स लगाती है एंड उसमें से फिर सिक्योरिटीज बना के निकालती है। तो ये सिक्योरिटीज एक स्लाइसेस के फॉर्म में या ट्रांचेस के फॉर्म में निकाले जाते हैं या बनाए जाते हैं। सबसे पहला ट्रांच होता है सीनियर ट्रांच, उसके बाद मेजेनाइन ट्रांच एंड लास्ट में इक्विटी ट्रांच। अब मानो ये साइड जो बैंकों ने एसपीवी को लोन बेचे थे वो लोन हंड्रेड मिलियन डॉलर्स के है, तो एसपीवी अब क्या करेगा, इन लोन्स की स्लाइसिंग करेगा इन तीनों ट्रांचेस में। अब एसपीवी हर एक ट्रांच को रिस्क इवैल्यूएशन, अपना रिस्क मैट्रिक्स लगा के वो हंड्रेड मिलियंस को कुछ कुछ परसेंटेज इन ट्रांचेस में एलोकेट कर देगा। यानी समझो सीनियर ट्रांच को एटी परसेंट एलोकेशन दे दिया, मेजेनाइन ट्रांच को फिफ्टीन परसेंट एलोकेशन दे दिया एंड इक्विटी ट्रांच को बाकी का बचा हुआ फाइव परसेंट एलोकेशन दे दिया। तो ऐसे करके इसे एटी मिलियन एलोकेट हो गए, इसे फिफ्टीन मिलियन एलोकेट हो गए और इससे बाकी के पांच मिलियन dollar एलोकेट हो गए। और ये ट्रांचेस फिर आगे इन्वेस्टर्स को बेचे जाते हैं। अब अगर मानो कि हंड्रेड मिलियन डॉलर्स में से नाइंटी फाइव मिलियन dollar ही रिकवर हो पाए, यानी कुछ लोग डिफॉल्ट कर गए वहां पे, होम लोन पे डिफॉल्ट कर गए या ऑटो लोन पे डिफॉल्ट कर गए, तो मोटा-मोटा हंड्रेड मिलियन की जगह नाइंटी फाइव मिलियन डॉलर्स रिकवर हुए। तो फिर यहां पे सबसे पहले इक्विटी ट्रांच इन्वेस्टर्स मार खाएंगे, पूरा पांच मिलियन यहां पे डूब जाएगा और इन दोनों को अपना अपना पैसा मिल जाएगा जो बचा हुआ नाइंटी फाइव मिलियन डॉलर्स है। या ऐसा समझो कि हंड्रेड मिलियन में से ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स लॉस हो गया, यानी कुछ लोग ट्वेंटी मिलियन डॉलर्स तक के डिफॉल्ट कर गए।
तो अब इन दोनों यानी mezzanine tranche and equity tranche दोनों का पैसा डूब जाएगा, सिर्फ सीनियर ट्रांच को ही पैसा मिलेगा, समझे? तो ये ऑर्डर फॉलो की जाती है। सबसे पहले सीनियर ट्रांच का पैसा दिया जाता है, उससे पहले प्रायोरिटी दी जाती है, फिर मेजेनाइन ट्रांच को पैसा दिया जाता है एंड then equity tranche के इन्वेस्टर्स को लास्ट में प्रायोरिटी देते हैं, इन्हें लास्ट में ही पैसा दिया जाता है। जब इन दोनों को पैसा जब मिल जाता है तब लास्ट में इक्विटी ट्रांच के इन्वेस्टर्स को पैसा मिलता है। अब मतलब सबसे ज्यादा रिस्क पे तो फिर इक्विटी ट्रांच के इन्वेस्टर्स ही है, क्योंकि इस स्लाइस वाले इन्वेस्टर्स का पैसा पहले डूबेगा सपोज अगर लॉस होगा तो। तो ये रिस्क कॉम्पनसेट करने के लिए इन्हें बाकी दो ट्रांचेस से सबसे ज्यादा इंटरेस्ट मिलता है। मेजेनाइन को थोड़ा सा कम इंटरेस्ट मिलता है एंड सबसे कम इंटरेस्ट सीनियर ट्रांच को मिलता है, बट फिर सबसे सेफ सीनियर ट्रांच ही होता है because he would be the first priority when it comes to paying the returns. समझे? अब इन ट्रांचेस के भी ट्रांचेस बनते हैं जिसे एबीएस ऑफ एबीएस कहा जाता है, यानी asset backed securities of asset backed securities. Same concept है यहाँ पे भी। समझो ये मेजेनाइन ट्रांच के और आगे स्लाइसेस हो गए, तो इन स्लाइसेस का भी नाम एंड ऑर्डर इसी तरह होगा। तो ये 15% में 65, 25, 10% के हिसाब से हिस्से हो गए। पहला सीनियर ट्रांच जो कि प्रायोरिटी पे रहेगा और कम इंटरेस्ट मिलेगा। दूसरा है मेजेनाइन ट्रांच जो सीनियर ट्रांच के बाद प्रायोरिटाइज किया जाएगा पर इंटरेस्ट उसे ज्यादा मिलेगा if we compare it with senior tranche. And last में the most riskiest one is the equity tranche. मतलब मेजेनाइन ट्रांच में से जो स्लाइसेस किए गए थे उसमें से जो लास्ट ट्रांच है would be the equity tranche. तो इसमें इंटरेस्ट भी ज्यादा मिलेगा बट रिस्क भी यहाँ पे ज्यादा होगा, समझ रहे हो? अब आते हैं SECURITIZATION के डेवलपमेंट्स पे। यूएस में जिनी मे एंड फ्रेडी मैक करके बहुत बड़ी government owned home loan agencies है जिनके थ्रू ये लोन्स इशू किए जाते हैं। अब यहाँ पे मैंने आपके रेफरेंस के लिए ये टाइमलाइन लगा दिया है, इसे आप अच्छे से पढ़िए एंड इसे याद रखिए। This might help you in your exams if you talk about the GK section. तो इस वीडियो को पॉज करिए एंड इसे अच्छे से पढ़िए। अब आते हैं हम SECURITIZATION के फायदों पे। सबसे पहले आते हैं हम रेगुलेटेड इंस्टीट्यूशंस पे। अब यहाँ मेरा रेगुलेटेड इंस्टीट्यूशंस का मतलब बैंक्स है। बैंकों को SECURITIZATION से बहुत फायदा होता है। अब जब बैंक्स किसी भी तरह के लोन्स इशू करते हैं तो वो लोन उनकी बैलेंस शीट पे रहता है, है ना, जैसे कि हमने पिछले स्लाइड्स में देखा। भले वो लोन एसेट के फॉर्म में ही रहता है लेकिन वो बैंक की बैलेंस शीट पे जरूर रहता है। तो इन लोन्स का मेंटेनेंस कॉस्ट होता है which is in the form of capital maintenance requirements. मतलब इनकम तभी ही रिकॉग्नाइज की जाएगी जब एक सर्टेन लेवल का कैपिटल बैंक अपने पास मेंटेन करेगा against all of these loans.
तो अगर बैंक्स इन लोन्स को एसपीवी या एसपीई को बेच देती है तो उनकी ये कॉस्ट कट जाती है। यानी अब अगर बैलेंस शीट से लोन ही नहीं होगे तो किस लिए कैपिटल मेंटेन करना है? फिर एक और फायदा बैंकों को होता है कि अगर लोन्स ही नहीं रहेंगे तो रिजर्व रिक्वायरमेंट्स कम लगेगी, इवन डिपॉजिट प्रीमियम रिक्वायरमेंट्स कम लगेगी। यानी डिपॉजिटर्स के लिए जो बैंकों को रिजर्व रिक्वायरमेंट्स पूरी करनी रहती है depending on the amount of loan which the banks have issued, तो इसके चलते उन्हें वो भी नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे वो थोड़ी सी कॉस्ट सेविंग्स कर सकते हैं। फिर आता है बैंकों को एक एडिशनल सोर्स ऑफ फंडिंग मिल जाता है एक तरीके से। बैंक्स को अगर फंडिंग चाहिए होगी तो वो बॉन्ड्स इशू कर सकता है, बट एक और तरीके से बैंक्स पैसा उठा सकती है by selling these loans which they have issued and they will directly get funding. यानी जब ये लोन्स एसपीवी खरीदेगी तो बैंकों के पास लिक्विड कैश आएगा, है ना, तो इससे फिर वो आगे और लोन्स इशू कर सकती है एंड इससे फिर इकोनॉमी में लोन्स आसानी से मिलना शुरू हो जाएंगे। और जब क्रेडिट इकोनॉमी में मिलती है तो चीजें फिर आसान हो जाती है। Easy access to credit, easy access to cash. अब SECURITIZATION से ओवरऑल इकोनॉमी को भी बहुत फायदा होता है। अगर बैंकों के पास कैश आना चालू हो जाए through sale of these loans, then automatically पूरे इकोनॉमी में क्रेडिट बढ़ने के चांसेस है। यानी इकोनॉमी में लोन ज्यादा इश्यू हो सकते हैं, जैसे कि हमने ये वाले पॉइंट में डिस्कस किया। एंड अगर ये लोन्स बैंक्स की बैलेंस शीट से निकल जाते हैं तो उनका इन लोन्स पे एक्सपोजर कम हो जाता है, यानी उनका ये लोन्स पे रिस्क कम हो जाता है, रिस्क थोड़ा सा बट जाता है जब ये एसपीई बाकी के इन्वेस्टर्स को ये स्लाइसेस बेचेगी। अब फाइनेंशियल मार्केट्स को भी SECURITIZATION से बहुत फायदा होता है। Easy access to liquid investments, यानी से for example credit card loans. अब इन लोन्स को भी ट्रांचेस बना के इन्वेस्टर्स को बेचा जाता है, तो ये भी एक तरीके से लिक्विड इन्वेस्टमेंट्स ही हुए, बिकॉज क्रेडिट कार्ड्स के बिल तो हर महीने भरने पड़ते हैं, तो इन्वेस्टर्स के लिए ऐसे लिक्विड इन्वेस्टमेंट्स ऑप्शंस भी खुल जाते हैं जो कि अदरवाइज ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट्स में बहुत कम होते हैं, जैसे लिक्विड म्यूचुअल फंड्स वगैरह। अगला फायदा फाइनेंशियल मार्केट्स को निकल के आता है बैंक्रप्सी रिमोटनेस। अब बैंक्रप्सी रिमोटनेस मतलब समझो जिस बैंक ने उनके लोन्स एसपीवी को बेच दिए एंड मानो कल को वो बैंक ही डूब जाती है, तो इस बैंक के डूबने पे एसपीवी ने जो लोन्स खरीदे वो लोन सेफ रह गए, इन्वेस्टर्स को अपना पैसा मिलेगा। एंड इट्स नॉट लाइक कि जो ओरिजिनेटर बोरोअर है उसे लोन चुकाना नहीं पड़ेगा बिकॉज बैंक डूब गया, उसे बेशक चुकाना पड़ेगा वो लोन, एंड एसपीई के जो इन्वेस्टर्स है उन्हें उनका पैसा जरूर मिलेगा। अब जो एसपीई रहेगी वो जब बैंकों से लोन खरीदेगी तो वो काफी रेप्यूटेड एंड रिस्पेक्टेबल एंटिटी रहेगी, यानी उनकी इंटीग्रिटी कुछ हद तक बैंकों से भी ज्यादा हो सकती है। और जो एंटिटी ज्यादा रेप्यूटेड रहता है उन्हें जब खुद के लिए पैसा उठाना पड़ता है मार्केट से तो वो कम interest rate पे भी उठा सकती है, बिकॉज क्रेडिट क्वालिटी अच्छी है एंड क्रेडिट रेटिंग भी बाजारों से पैसा उठाने में फर्क देती है।
अगर अच्छी क्रेडिट रेटिंग होगी किसी भी एंटिटी की तो क्यों नहीं कोई पैसा लगाएगा उस एंटिटी में? तो SECURITIZATION की मदद से बाजारों से सस्ते में पैसा उठाना मुमकिन हो सकता है। बात समझे? एंड अगर SECURITIZATION की मदद से एक्स्ट्रा सिक्योरिटीज मार्केट में आ रही है तो इसमें सभी का फायदा है। मार्केट में और इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस मिलेंगे किसी भी इन्वेस्टर्स के लिए। एंड इसे जो एसपीवी रहेगी उसके हाई क्रेडिट रेटिंग की वजह से, उसके हाई इंटीग्रिटी के चलते investors would be more inclined towards investing into these asset backed securities and in securities investors को डाइवर्सिफिकेशन ऑप्शन भी देगी। अब SECURITIZATION का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज निकल के आता है कि it may encourage lenders to loan money to high risk people, यानी जो बहुत ज्यादा हाई रिस्क लोग हैं who are not worthy enough to borrow, तो वो इन्हें भी लोन इशू किया जा सकता है। अब ये जो लेस वर्दी लोग हैं वो टाइम पे पैसा नहीं लौटा पाएँगे या उनकी इतनी इनकम नहीं है पूरा लोन चुकाने में। सो, ऐसा अगर होने लगा तो just in case if the unworthy borrower defaults on his payments, then how would the investors get paid? समझे? तो यही मेजर प्रॉब्लम यूएस के ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस 2008 में हुआ था। एंड मोर ओवर अगर हम इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उनके लिए भी कभी-कभी डिफिकल्ट हो जाता है कि ऐसे इन्वेस्टमेंट्स को कैसे परखे या कैसे इवैल्यूएट करे ताकि उनके इन्वेस्टमेंट्स ऑब्जेक्टिव सही मायने में पूरे हो पाए। यानी ये एसेट बैक्ड सिक्योरिटीज में बहुत से डेट इंस्ट्रूमेंट्स रहते हैं, यानी mortgage, credit card receivables, auto loans, home loans वगैरह। तो ये इन सभी का मिक्स होता है। तो अगर एक सिक्योरिटी में इन सभी चीजों का मिक्स होगा तो इन्वेस्टर्स कैसे रिस्क इवैल्यूएट करेगा? बेशक रेटिंग एजेंसीज एंड ट्रांचेस इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, लेकिन कभी-कभार ये भी फेल हो जाते हैं, तो अल्टीमेटली इन्वेस्टर्स का ही नुकसान होता है। समझ रहे हो? तो बेसिकली ये SECURITIZATION का कॉन्सेप्ट था। We spoke about the architecture of it, we spoke about how it works, we spoke about, uh, its disadvantages and advantages. ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। कैसा लगा ये सेशन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। If you like this video, make sure you hit that like button, share this video with your like-minded friends, colleagues, और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो उसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। We now come to an end to this session. Here are some useful resources for you from PD family. Make use of these. उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। नमस्ते, जय हिंद।